Hello everyone, कैसे हैं आप सब। आई होप आप सब अच्छे होंगे और खूब मन लगा के पढ़ाई कर रहे होंगे। So welcome back to biology by Neha. और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं about the general characters of deutromycotina. Deutromycotina के जो भी जनरल कैरेक्टर्स हैं उसके बारे में आज की वीडियो में हम देखेंगे। इसकी पहली, इससे पहले वाली वीडियोस में हमने देखा है about the general characters of Basidiomycotina and Ascomycotina. So start करते हैं अपनी वीडियो को। जो सबसे पहला पॉइंट है deutromycotina बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। अभी तक मैंने आप लोगों को जितनी भी वीडियोस में भले ही आपको जितने भी टॉपिक्स पढ़ाए हुए हैं फंगस के केस में, जैसे कि बेसिडियोमाइकोटिना के जनरल कैरेक्टर्स हो या फिर एस्कोमाइकोटिना के जनरल कैरेक्टर्स हो या फिर क्लैम्प कनेक्शन हो या फिर डिफरेंट फंगस की जो लाइफ साइकिल है, उन सब में से deutromycotina बहुत इंपॉर्टेंट है, वेरी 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 इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि deutromycotina बहुत ही कॉम्प्लेक्स हम बोल सकते हैं कि इसमें जो भी फंगस है उसको हमने, उसका अभी हमें कुछ पता नहीं है, ठीक है। उस फंगस को हमने यहाँ डाला, अब क्या पता नहीं है वो हम पूरी जब वीडियो आगे आप लोग देखेंगे तो आप लोगों को पता चल जाएगा वीडियो के एंड में कि हमें क्या चीज़ नहीं पता है deutromycotina के केस में, ठीक है। उसके लिए आप लोगों को पूरी वीडियो देखनी पड़ेगी। तो जो deutromycotina में जो फंगस होती है, जो deutromycotina सब डिवीज़न रखा गया है, उसमें क्या होता है, उसको हम क्या नाम देते हैं, fungi imperfecti. क्या नाम देते हैं उसको हम, fungi imperfecti. यानी कि वहाँ पे जो फंगस होती है उसमें सिर्फ एसेक्सुअल फेज ही देखने को मिलती है, यानी कि उस फंगस में सिर्फ हमें एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन देखने को मिलेगा। उस फंगस के केस में हमने अभी तक सेक्सुअल रिप्रोडक्शन देखने को नहीं देख मिला है हमें, तो इसीलिए हम उसको बोलते हैं fungi imperfecti. इस पॉइंट को पढ़ लेते हैं, उससे आप लोगों के सारे डाउट्स जो हैं वो क्लियर हो जाएंगे। The sub division Deuteromycotina, that is fungi imperfecti, includes those fungi in which only asexual or imperfect stages are known. ठीक है, हमें सिर्फ एसेक्सुअल स्टेज ही देखने को मिलती है। एसेक्सुअल स्टेज को क्या बोला गया है, इम्परफेक्ट स्टेज। ठीक है, इम्परफेक्ट स्टेज यानी कि वहां पे सिर्फ एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन देखने को मिलेगा। Are known and sexual or perfect stages are not yet recorded. और जो भी सेक्सुअल फेज है वो अभी तक देखी नहीं गई है, वो अभी तक रिकॉर्डेड नहीं है, ठीक है। These fungi as such can not be placed in well characterised group like Mastigomycotina, Zygomycotina, Ascomycotina and Basidiomycotina. अब जब उसमें सेक्सुअल फेज देखने को नहीं मिली है तो इसीलिए हम उसको मेस्टिगोमाइकोटिना या फिर जाइगोमाइकोटिना, एस्कोमाइकोटिना और बेसिडियोमाइकोटिना में नहीं रख सकते हैं, क्योंकि इन सब में हमें सेक्सुअल फेज देखने को मिलती है। इन सारी फंगस के लाइफ साइकिल में जो भी इन सब डिविजन्स के अंदर फंजाई आती हैं उन सबके केस में हमें सेक्सुअल फेज देखने को मिलती है। बट deutromycotina में वो सारी फंगस को रखा गया है जिसमें अभी तक सेक्सुअल फेज देखने को नहीं मिली है। ठीक है, this sub division include about 600 genera and over 20,000 species. इसमें अभी तक 600 जेनरास को रखा गया है और 20,000 स्पीसीज को रखा गया है। They show resemblance with the member of Ascomycotina and Basidiomycotina in some features. अब जितने भी मेंबर्स हमने deutromycotina में रखे हुए हैं वो सब किससे रिजेम्बलेंस शो करते हैं? एस्कोमाइकोटिना और बेसिडियोमाइकोटिना से। बट वहाँ पे हमें sexual cycle deutromycotina में देखने को नहीं मिलती है उन फंगस में, इसलिए हमने उनको एस्कोमाइकोटिना और बेसिडियोमाइकोटिना से अलग कर दिया है। ठीक है, बाकी जितने भी जो उनके जो भी रिजेम्बलेंस है वो किसकी तरह मिलती है? एस्कोमाइकोटिना और बेसिडियोमाइकोटिना की तरह। ज़्यादातर एस्कोमाइकोटिना की तरह ही मिलती है, रेयरली किसी फंगस में बेसिडियोमाइकोटिना की तरह देखने को मिलते हैं। जो नेक्स्ट पॉइंट है वो है several member which are previously included in Deuteromycotina due to the absence of several perfect stages later transfer to an appropriate group when their perfect stages are recorded in nature और इन आर्टिफिशियल कल्चर मीडियम। इसका मतलब ये है कि बहुत से मेंबर्स फंजाई के ऐसे हैं जिनको हमने प्रीवियसली किस में रखा था? deutromycotina में रखा था। क्यों? क्योंकि उसकी sexual cycle या फिर परफेक्ट स्टेज हमें देखने को नहीं मिली थी। बट जैसे जैसे उनमें रिसर्च हुई, ठीक है, आर्टिफिशियल कल्चर मीडिया का मतलब जैसे जैसे उनमें वर्क हुआ, उनको आर्टिफिशियली ग्रो करवाया, उनको उन पे रिसर्च हुई, तो उनमें हमें उनकी परफेक्ट स्टेज देखने को मिली, तो इसलिए हमने उनको ट्रांसफ़र कर दिया आइदर बेसिडियोमाइकोटिना और एस्कोमाइकोटिना में। ठीक है, समझ में आ गया। जब हमें उन फंगस की परफेक्ट स्टेज देखने को नहीं मिली थी तो हमने उन्हें deutromycotina में रखा था। फिर जैसे जैसे रिसर्चेज हुई उन फंगस की sexual cycle हमें देखने को मिली, वहाँ पे हमें परफेक्ट स्टेज देखने को मिली, तो फिर हमने उसको कहाँ ट्रांसफर कर दिया? इधर एस्कोमाइकोटिना या फिर बेसिडियोमाइकोटिना। जिस फंगस से ज़्यादा करेक्टर उसके मिलेंगे उस वाले सब डिवीजन में हम उसको डाल देंगे। ठीक है, इसका मतलब ये है कि अभी जिस फंगस की हमें परफेक्ट स्टेज देखने को नहीं मिली है, अभी जिन फंगस में हमें sexual cycle देखने को नहीं मिली है, उनको हमने deutromycotina में रखा है और इन फ्यूचर उनमें जब रिसर्चेज होंगी, अगर उनमें sexual cycle दिख जाती है तो फिर हम उसको वापस से deutromycotina से हटा के कहाँ रख देंगे, एस्कोमाइकोटिना या फिर बेसिडियोमाइकोटिना में। जिस भी फंगस, जिस भी सब डिवीजन से उसके कैरेक्टर ज़्यादा मैच करेंगे उस सब डिवीजन में उसको रख दिया जाएगा। तो फॉलोइंग एग्जाम्पल हैं, जैसे हमें अल्टरनेरिया सोलेनाई का परफेक्ट स्टेज देखने को नहीं मिला था तो हमने उसको इम्परफेक्ट स्टेज में रखा था। जैसे ही उसकी परफेक्ट स्टेज देखने को मिली तो हमने उसको नाम दे दिया प्लूरोस्पोरा इन्फेक्टोरिया। ठीक है, अल्टरनेरिया सोलेनाई क्या है, इम्परफेक्ट स्टेज है, बट उसकी परफेक्ट स्टेज जब हमें मिली, जब हमें उसमें sexual cycle देखने को मिली तो हमने उस फंगस का नाम रख दिया प्लूरो प्लियोस्पोरा इन्फेक्टोरिया। ठीक है, वैसे यहाँ पे डिफरेंट फंगस के मैंने एग्जाम्पल लिखे हुए हैं, आप लोग नोट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल कोलेटोट्राइकम फेल्केटम है, ठीक है, जिसको हमने deutromycotina में रखा। जब फर्दर उसमें रिसर्चेज हुई, जब हमने उसमें रिसर्चेज की तो हमें देखने को मिली क्या, उसकी परफेक्ट स्टेज, तो हमने उसको नाम दे दिया फाइलोस्पोरा टेक्यूमेनेंसिस। ठीक है, ऐसे ही स्क्लोरेशियम ओरेजाई है जिसका हमें परफेक्ट स्टेज देखने को मिला और उसका नाम हो गया लेप्टोस्फेराई साल्विनाई। हेलमिंथोस्पोरियम ओरेजाई है, ठीक है, ऐसी हेलमिंथोस्पोरम ग्रेमिनियम है। तो इन सब की, ये सब क्या है, इम्परफेक्ट स्टेज है फंगस की, तो हमने इसको किस में रखा है, deutromycotina में रखा है। और जहां पे हमें परफेक्ट स्टेज दिख गई तो फिर हमने उसको परफेक्ट स्टेज देके उसको, उसको किस में ट्रांसफर कर दिया है, बेसिडियोमाइकोटिना या फिर एस्कोमाइकोटिना, या फिर उसकी एक परफेक्ट स्टेज अलग से बना दी गई है। ठीक है, अब नेक्स्ट जो करेक्टर है वो है the sub division Deuteromycotina is purely artificial and temporary assemblage of fungal species. ठीक है, जो deutromycotina सब डिवीजन बनाया गया है ये क्या है, प्योरली आर्टिफिशियल है, यानी कि अभी इसमें क्या है, प्योर हमने प्रॉपर इसमें ऐसा नहीं है कि जो फंगस के ये प्रॉपर हमने क्लासिफिकेशन बनाया है और deutromycotina में ये पर्टिकुलर टाइप की फंगस डाली हुई है। ठीक है, ये क्या है, अभी टेम्पररी असेंबलेज है, फंगल स्पीसीज क्या क्या है, टेम्पररी असेंबलेज है, और जो फंगस वेट कर रही है अपनी sexual cycle के लिए, sexual cycle उनमें डिस्कवर हो, उसको हमने deutromycotina में रखा है। जैसे ही उनमें sexual cycle दिखेगी उसको हम फिर दूसरे सब डिवीजन में ट्रांसफर कर देंगे। ठीक है, The subdivision Deuteromycotina is a purely artificial and temporary assemblage of fungal species waiting to be included in an appropriate group after the discovery of their perfect stages. ठीक है, जब उनमें परफेक्ट स्टेजेस की डिस्कवरी हो जाएगी तो उसके बाद हम उन्हें फर्दर सब डिवीजन में ट्रांसफर कर देंगे। They are defined as conidial stage of Ascomycotina and Basidiomycotina. जितनी भी फंगस deutromycotina में रखी गई है उनको जनरली हम क्या कैसे डिफाइन करते हैं, कोनिडियल स्टेज बोलते हैं। किसकी, एस्कोमाइकोटिना और बेसिडियोमाइकोटिना की। कोनिडियल स्टेज मतलब जहां पे कोनिडिया का फॉर्मेशन हो। ठीक है, Whose sexual stages have either not been discovered or do not exist at all. यानी कि यही पॉइंट मैं आपको बार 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 रिपीट करके यही समझा रही हूँ कि deutromycotina में उन्हीं फंगस को रखा गया है जिनमें सेक्सुअल स्टेजेस या तो अभी तक रिकॉर्डेड ही नहीं है, या तो अभी तक हमने डिस्कवर ही नहीं किए, या फिर उनमें वो सेक्सुअल स्टेज होती ही नहीं है। ठीक है, अकॉर्डिंग टू एलेक्सोपुलस एंड मिम्स के क्लासिफिकेशन के अकॉर्डिंग deutromycotina इस वो सब डिवीजन है जहाँ पे सेक्सुअल स्टेजेस देखने को नहीं मिलती है। ठीक है, और जनरली हम इनको क्या बोलते हैं, कोनिडियल स्टेज बोलते हैं एस्कोमाइकोटिना और बेसिडियोमाइकोटिना की। बेसिडियोमाइकोटिना रेयरली देखा जाता है, बट जनरली क्या बोलते हैं, conidial stage of ascomycotina. Conidia क्या है वो आप लोगों को पता होगा, क्या है, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन का एक मेथड है जहाँ पे कोनिडिया, कोनिडियोस्पोर्स बनते हैं। ठीक है, the members are generally saprophytes and parasite. जो इसके मेंबर होते हैं deutromycotina के वो सेप्रोफाइट्स भी होते हैं और पैरासाइट्स भी होते हैं। बट जो पैरासिटिक स्पीसीज होती है वो क्या करती है, डिजीज कॉज करती है। अर्ली ब्लाइट डिजीज आप लोगों ने नाम सुना होगा, बहुत ही पॉपुलर डिजीज है early blight of potato, tikka disease, इन सब पे मैंने वीडियो बनाई हुई है, आप लोग देख सकते हैं मेरे चैनल पे। Early blight of potato, tikka disease है प्लांट्स में। और एनिमल्स में ये क्या करती है, एथलीट्स फूड डिजीज कॉज करती है, सेवरल टाइप की स्किन डिजीज कॉज करती है, पल्मोनरी इन्फेक्शंस कॉज करती है इन एनिमल्स। किसके मेंबर, deutromycotina के जो भी मेंबर्स हैं। ठीक है, mycelium is well developed and profusely branched septate. और माइसीलियम इनका क्या होता है, deutromycotina में जितनी भी फंगस होंगी उनका माइसीलियम क्या होगा, वेल डेवलप्ड होगा, प्रोफ्यूजली ब्रांच्ड होगा और सेप्टेट होगा, यानी कि वहां पे सेप्टा प्रेजेंट होगा। The hyphae may be inter और इंट्रासेल्यूलर। हाइफी क्या होंगे, इंटरसेल्यूलर भी हो सकते हैं और इंट्रासेल्यूलर भी हो सकते हैं। एंड सेल्स आर मल्टी न्यूक्लिएटेड, और जो हाइफी के जो सेल्स होंगे, हाइफल सेल्स होंगे, वो क्या होता है, मल्टी न्यूक्लिएटेड होते हैं। The reproduction take place by asexual means only. ठीक है, यहाँ पे रिप्रोडक्शन कैसे टेक प्लेस करता है, एसेक्सुअल मोड्स के थ्रू ही टेक प्लेस करेगा और sexual stages are not known. जैसे ही सेक्सुअल स्टेज नोन हो जाएगी तो उसको हम कहाँ ट्रांसफर कर देंगे, कहीं और ट्रांसफर कर देंगे। ठीक है, the asexual reproduction take place by oidia और कोनिडिया फॉर्मेशन। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन किसके थ्रू टेक प्लेस करेगा, ओइडिया फॉर्मेशन के थ्रू या फिर कोनिडिया फॉर्मेशन के through. The conidia are non motile structure. जो कोनिडिया होते हैं वो क्या होते हैं, नॉन मोटाइल स्ट्रक्चर होते हैं और क्या होते हैं, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। और जो कोनिडिया होंगे वो कहाँ पे डेवलप होंगे, they are developed exogenously on conidiophores. किसमें डेवलप होंगे कोनिडिया, कोनिडियोफोर्स में डेवलप होते हैं। ठीक है, The conidiophores are either free or formed in some special types of fruiting bodies. जो conidiophores डेवलप होंगे वो कैसे डेवलप हो सकते हैं? फ्रीली भी डेवलप हो सकते हैं या फिर पर्टिकुलर टाइप की फ्रूटिंग बॉडीज के अंदर भी डेवलप हो सकते हैं। Fruiting body like Synnemata, Acervulina, Sporodochia और पिकनीडिया। ठीक है, ये क्या है? फ्रूटिंग बॉडीज के नाम हैं जो हमें कहाँ देखने को मिलते हैं? deutromycotina में देखने को मिलते हैं। ठीक है, आप लोगों को ये याद रखना है कि पर्टिकुलर टाइप की ये जो फ्रूटिंग बॉडीज हैं ये किस में देखने को मिलती है? deutromycotina में। क्वेश्चन ऐसा आ सकता है कि आपको deutromycotina की फ्रूटिंग बॉडी दे दी है और एस्कोमाइकोटिना की फ्रूटिंग बॉडीज दे दी हैं, उनमें से आपको पूछ सकते हैं कि कौन सी deutromycotina की फ्रूटिंग बॉडी है। आपको अलग अलग ऑप्शन दे दिए, सिनेमेटा दे दिया, स्पोरोडोकिया दे दिया और एस्कोमाइकोटिना का दे दिया, पेरीथीशियम दे दिया, क्लिस्टोथीशियम दे दिया। तो इनमें से पहचानिए कि कौन सी deutromycotina की फ्रूटिंग बॉडी है या फिर कौन सी एस्कोमाइकोटिना की फ्रूटिंग बॉडी है। ठीक है, तो ये पॉइंट्स आप लोगों को याद में रखने हैं कि deutromycotina की फ्रूटिंग बॉडी क्या है, सिनेमेटा, एसर्वोलाई, स्पोरोडोकिया और पिकनीडिया। ठीक है, सम मेंबर शो पैरासेक्सुअलिटी। अब deutromycotina के कुछ मेंबर क्या शो करते हैं? पैरासेक्सुअलिटी शो करते हैं। पैरासेक्सुअलिटी बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसके बारे में मैं आप लोगों के लिए डिटेल वीडियो लेके आऊंगी। ठीक है, आप लोगों को बस अभी के लिए इतना याद रखना है कि deutromycotina के मेंबर्स में हमें क्या देखने को मिलती है, parasexual cycle देखने को मिलती है या फिर पैरासेक्सुअलिटी वहां पे देखने को मिलती है। नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोगों के लिए पैरासेक्सुअलिटी या फिर parasexual cycle जो होती है deutromycotina में वो लेके आऊंगी। सो वेट करिए मेरी वीडियो का। आई होप आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, share कीजिए, comment कीजिए, subscribe कीजिए मेरे channel को और साइड में जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कीजिए ताकि आप लोगों को मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। एंड मिलती हूँ मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching my video. Bye bye, take care.